अरिंदम, मेरा वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा credit card to bank transfer, एक नया तरीका, बिल्कुल नया। तो इसके लिए एक एप्लीकेशन आपको चाहिए। वो एप्लीकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए। तो एप्लीकेशन का नाम है BharatNXT। तो यहाँ पे जब आप डाउनलोड करेंगे प्ले स्टोर से, तब आपको यहाँ ऐसे एक इंटरफेस आएगा। वहाँ पे आपको मोबाइल नंबर देना है। मोबाइल नंबर देने के बाद नेक्स्ट में आपको क्लिक करना है। जब आप नेक्स्ट करेंगे तब यहाँ पे ना एंटर, यहाँ पे देखिए यूज़ रेफरल कोड, इसको आप क्लिक करना है। ये बहुत ही जर-, ज़रूरी है, क्योंकि एक जब जो मैं आपको रेफरल कोड दे दूंगा, अगर उसको आप यूज़ करेंगे तो आपको हंड्रेड रुपीज़ मिल जाएगा। वो लाइव मैं अभी आपको दिखाऊंगा और बहुत ही ज़रूरी है वो रेफरल कोड डालने के, क्योंकि देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, आप खुद भी पढ़ सकते हो कि use referral code to get instant top up on your BharatNXT wallet. Instant मिल जाता है आपको। देखो, इसलिए आप, मैं जो रेफरल कोड डालूंगा वो आप यहाँ पे डालिए, नहीं तो और, और डाउनलोड आप मेरा लिंक से कर लीजिए, तो आपको हंड्रेड रुपीज़ मिल जाएगा। उसके बाद देखिए आपको डालना है पैन, आपका जो पैन नंबर है यहाँ पे डालिए। उसके बाद आपको ऐसा दिखाएगा, आपका name, date of birth, gender, email ID आपको डालना पड़ेगा और एड्रेस, उसको आप कॉन्फर्म कर दीजिए। उसके बाद आपको पता है ई के वाई सी होता है, तो अभी आधार कार्ड देना है। आधार कार्ड देने के बाद आपके मोबाइल पे ओ टी पी आएगा, ओ टी पी फिलअप करना है। उसके बाद कंप्लीट फुल प्रोसेस, कंप्लीट आप फुल के वाई सी कर लीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे ओ टी पी आया था, ओ टी पी डालने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। जब आपका ये प्रोसेस हो जाएगा तो इंटरफेस ऐसा आएगा। यहाँ पे देखिए मेरा ज़ीरो है और ऐड कार्ड का एक ऑप्शन है। यहाँ पे ऐड कार्ड, जो Credit Card से आप अपना रुपया बैंक में लेना चाहते हो वो Credit Card नंबर यहाँ पे आपको डालना है, ऐड करना है। जो मान लीजिए ये मेरे पास है एस Credit Card, इससे मैं रुपया लेना चाहती हूँ तो यहाँ पे डालना है वो वाला कार्ड, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे मैं अभी आपको बताया था जीरो, यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए ऐसा एक आपको ऐसा मिलेगा रिवार्ड का ऑप्शन, वहाँ पे आप स्क्रैच करेंगे तो आपको हंड्रेड BharatNXT कैश आपको मिल जाएगा तुरंत, ठीक है। उसके बाद देखिए ये वाला इंटरफेस आ गया। उसके बाद बैंक अकाउंट, इसको आप सिलेक्ट कर लीजिए। अभी यहाँ पे एक बात है, बैंक अकाउंट जो Credit Card और बैंक अकाउंट सेम इसमें कोई बात नहीं कि Credit Card जिसके भी नाम पे है कोई बात नहीं, मगर अकाउंट जिस नंबर से किया और जिस नाम से आपने अकाउंट किया उसी की बैंक अकाउंट यहाँ पे मत डालिए, दूसरा कोई बैंक अकाउंट डालिए। मतलब कि अगर एक्स नाम से आप अकाउंट क्रिएट करेंगे भारत की यहाँ पे, तो आप अकाउंट देंगे वाई के नाम पे। मतलब कि देखिए जो जिसके नाम से अकाउंट हुआ उसके अकाउंट नंबर यहाँ पे नहीं डालना है, जिस अकाउंट दूसरा कोई व्यक्ति का अकाउंट नंबर यहाँ पे डालना है और जिसमें आप एक Credit Card का बैलेंस आप लेना चाहती हो, तो उस अकाउंट नंबर डालिए, confirm account, IFSC code, one rupees डाल देगा वो लोग। उसके बाद नेक्स्ट कीजिए। तो मैंने जो नाम पे अकाउंट किया था वो उस नाम पे मैंने एक, यहाँ पे मैंने पहले भी आपको बताया था बैंक अकाउंट नहीं डालने के लिए उस नाम पे दूसरा कोई ना अब नाम के अकाउंट नंबर यहाँ पर डालना पड़ेगा। और यहाँ पे इसके बाद जब पेमेंट डिटेल्स हो जाएगा आपको पर्सनल डिटेल्स में यहाँ पे नेम और मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ये सारे कुछ देख के ऐड न्यू पे में क्लिक करना होगा। इसके बाद पेमेंट सॉरी इसके बाद ऐड पे सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद मेक पेमेंट पे आपको क्लिक करना है। जब करेंगे तो मैं यहाँ पे वन हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे करती हूँ। उसके बाद नेक्स्ट मैं आपको दिखाऊंगा Credit Card से जाने के लिए। तो नेक्स्ट जब आप करेंगे वहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, choose your service quick pay, मतलब नाइन को अगर चाहिए, ठीक है, एक ये जो आज आप, आप पेमेंट करेंगे वो अगर नाइन्थ को आप सेटलमेंट चाहेंगे तो 1.35% आपको चार्जेस लगेगा, 1.35%। और अगर आप क्लासिक पे चाहती हो जहाँ पे वन पॉइंट, जहाँ पे देखिए 1.10% मतलब कि एक में लगेगा, क्विक पे में लगेगा वन थ्री परसेंट और क्लासिक में लगेगा 1.10%। एक कब पेमेंट सक्सेस आपका Credit Card से आज रुपया कट जाएगा, मगर आपको मिलेगा कब, ट्वेल्व को, तो उसके लिए चार्जेस ज़्यादा नहीं है। अब आप बताएंगे सर आपने तो बताया था बिल्कुल Free में हो जाएगा, एक कैसे Free में हुआ, आप आप बताइए। तो मैं आपको बताऊंगा ये Free में ही होगा। आप वीडियो में रहे, मैं आपको अभी दिखाऊंगा, Free में ही होगा, हंड्रेड परसेंट Free में होगा। तो उसके बाद देखिए स्क्रॉल डाउन कीजिए तो वहां पे देखिए एक ऑप्शन है पे 1.3 यूजिंग BharatNXT cash. मैंने आपको बताया था अगर आप रेफरल कोड यूज करेंगे तो आपको हंड्रेड रुपीज मिल जाएगा, उससे आप यहाँ पे चार्जेस पेमेंट कर देंगे। तो अगर आप क्लासिक पे को चूज करते हो और इसके टिक अगर आप कर देते हो तो आप पे, अगर आप BharatNXT कैश जो आपको हंड्रेड रुपीज़ मिला था, देखिए ये वॉलेट बैलेंस हंड्रेड, इसमें से आपका डिडक्ट हो जाए वन पॉइंट थ्री जो चार्जेस है वो हो जाएगा। तो इसको आप सिलेक्ट कर लीजिए। इसलिए मैंने रेफरल कोड डालने के लिए आप लोगों को बताया था। उसके बाद मैंने भाड़ा बैंक ऑफ, मैंने आपको बताया था कार्ड वहाँ पे ऐड करने के लिए मैंने State Bank of India add किया था और कंटिन्यू में ये वाला कार्ड मैंने ऐड किया था, ये वाला कार्ड मैंने ऐड किया था। ये मेरा स्टेट बैंक का है, सिंपली क्लिक ये मैंने ऐड किया था क्योंकि यहाँ पे फाइव रिवार्ड पॉइंट मिलेगा, इसलिए मैंने एक सिलेक्ट किया। उसके बाद कंटिन्यू में मैंने क्लिक कर दिया। जब मैं कंटिन्यू में क्लिक किया तो देखिए अभी, अभी देखिए अभी वन हंड्रेड रुपीज़ कट गया फॉर्म जो आप Credit Card ना दिया था उससे, और जो अकाउंट नंबर दिया उसमें चला गया आईसीआईसीआई बैंक हंड्रेड, इसमें हंड्रेड ही मुझे मेरा रुपया कट गया। कॉन्फर्म में मैंने क्लिक किया। उसके बाद देखिए एक ओटीपी आया था स्टेट बैंक का, आपको पता है अगर स्टेट बैंक का Credit Card है तो इसमें देखिए ये वाला आया मर्चेंट नेम, और यहाँ पे देखिए वन हंड्रेड मेरा आ गया क्योंकि मैंने वॉलेट यूज़ किया था। उसके बाद क्या हो गया, ये प्रोसेसिंग में चला गया, मेरा जो अमाउंट है ट्वेल्व सितंबर को मुझे मिल जाएगा, मतलब कि ट्वेल्व सितंबर को ये रुपया मेरा सेटलमेंट होके मेरा बैंक में आ जाएगा। प्रोसेसिंग मनी डिडक्शन भी हो गया। ये तो यही था आज का वीडियो। इसके साथ मैं अभी आपको एक बताऊंगा, आज आप Credit Card से जितना मर्जी आप बैंक में transfer कर लीजिए। मैं कल एक वीडियो डालूंगा जहां पे Credit Card बिल पेमेंट पे आपको अनलिमिटेड कैशबैक मिलेगा, क्योंकि देखिए आज तो आप यहाँ से निकाल लेंगे बैंक में, उसके बाद इसका बिल भी तो जनरेट, बिल भी जनरेट होगा, उसका बिल भी देना है, उसका भी मैं एक ट्रिक दे दूंगा जिसमें आप वो ट्रिक यूज करेंगे तो बिल पेमेंट में आपको अनलिमिटेड कैशबैक मिलेगा। उसके साथ कितना आप एक महीने में नहीं तो एक साल में कैसे आप credit card to bank transfer कितना करेंगे और कैसे करेंगे, जैसे कि आपको इनकम टैक्स का नोटिस ना आए, इसके रिगार्डिंग एक वीडियो आएगा जहाँ पे इनकम टैक्स ऑलरेडी नोटिस दिया है और उसमें क्या-क्या करना पड़ेगा, कैसे ट्रांजैक्शन करने से आपको इनकम टैक्स का नोटिस नहीं आएगा, वो भी मैं बहुत जल्द मेरा चैनल पे वीडियो लेके आऊँगा। Okay, thank you.